अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करूँगी, मुझे नहीं लगता कि इससे पहले आपने देखी होगी, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि जब आप इसे एक बार बना लेंगे तो ये आपकी फेवरेट डिश में शामिल हो जाएगी। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। चार mediam size की प्याज लेंगे। प्याज की जो रूट है वो निकाल देंगे। इसी तरह चार टमाटर लेंगे और टमाटर के ऊपर चार कट लगाकर और इसकी भी रूट निकाल देंगे। ये स्टेप करना ज़रूरी है, इसका रीज़न मैं आगे चलकर बताऊंगी। एक कप फ्रेश मटर लेंगे, इसको भी पैन में डाल देंगे। तीन लाल मिर्चा और दो हरी मिर्च लेंगे। सात से आठ काजू को भी इसी के साथ डाल देंगे। साथ ही नमक भी ऐड कर देंगे। एक गिलास पानी डाल देंगे। अब हमें एक स्टैंड चाहिए जो कि पानी से टच नहीं होना चाहिए। इधर हम एक बोल लेंगे जिसको तेल से ग्रीस कर लेंगे। बोल में पांच अंडे तोड़कर डालेंगे। हम पांच लोगों के हिसाब से ग्रेवी बनाएंगे तो पांच अंडे काफ़ी हैं। अंडे को फ्लेवरफुल बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, हरा धनिया, थोड़ी सी बारीक कटी हरी मिर्च, वन फोर टी स्पून काली मिर्च और one four teaspoon chilli flakes डालेंगे। सबको बहुत अच्छे से फेंट लेंगे। सीधा ही इस स्टैंड के ऊपर रख देंगे और इसको कवर कर देंगे। कढ़ाई का साइज़ और सिस्टम ऐसा होना चाहिए जिससे ये अच्छे से कवर हो सके, तभी ये रेसिपी परफेक्ट बन सकेगी। यानी कि कढ़ाई का साइज़ ऐसा होना चाहिए जिस पर ढक्कन बराबर से लग सके। गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर इसको 10 से 12 मिनट तक पकाना है। 10 से 12 मिनट में प्याज, टमाटर, मटर अच्छे से गल जाएंगे और 10 से 12 मिनट में अंडे भी फूल कर सेट हो जाएंगे। अंडे अच्छे से सेट हो चुके हैं। कढ़ाई से बाहर निकाल देंगे और ठंडा होने देंगे। साथ ही स्टैंड को भी बाहर निकाल देंगे। अब मटर को छोड़कर सारी चीज़ों को एक एक करके कढ़ाई से बाहर निकाल देंगे। सारी चीज़ें गल चुकी हैं। चिमटे से पकड़कर आसानी से बाहर आ जाएंगे। टमाटर के छिलके हटा देंगे क्योंकि ये आसानी से गलते नहीं हैं। टमाटर में कट लगाने का यही रीज़न था कि छिलके आसानी से बाहर आ जाएं। अगर चिमटे से निकालने में दिक्कत हो तो छिलकों को हाथ से निकाल दीजिए। कट लगाने से ये आसानी से बाहर आ जाएंगे। इसी तरह एक एक करके मिर्चा, काजू वगैरह भी कढ़ाई से बाहर निकाल देंगे। सारी चीज़ों को बाहर निकाल कर ठंडा होने देंगे। मटर को उसी कढ़ाई में छोड़ देंगे। इधर अंडे भी ठंडे होकर सेट हो चुके हैं। साइड से एक बार चाकू घुमा लेंगे, पलट कर टैप करेंगे तो आसानी से बाहर आ जाएगा।
इधर प्याज, टमाटर, काजू वगैरह भी ठंडे हो चुके हैं तो हम इनको एक ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे। तो हमें इसका बिल्कुल एक स्मूथ सा पेस्ट बनाना है, बिल्कुल इस तरह से। अब हम पनीर को, यानी कि अंडे की पनीर को कट कर लेते हैं। मैंने स्क्वायर शेप में काटा है, आप अपनी मनपसंद शेप में काट लीजिए। मैं एक पीस आपको निकाल कर दिखाती हूँ कि कितने नरम, मुलायम और सॉफ्ट बने हैं। अगर आप किसी को ना बताएँ तो कोई नहीं समझ पाएगा कि इसको आपने अंडे से बनाया है। इधर एक कढ़ाई लेंगे जिसमें सरसों का तेल डालेंगे। मैंने सरसों का तेल इस्तेमाल किया है, आप जो सा तेल चाहें यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें आधा चम्मच ज़ीरा, दो छोटी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे। अब जो मसाला हमने पीस कर रखा हुआ है पूरा डाल देंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, एक टीस्पून धनिए का पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर और एक टीस्पून लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और मसाले को भून लेंगे। ढक देंगे और थोड़ी थोड़ी देर के बाद लिड को हटाकर चला लेंगे, क्योंकि इसमें हमने काजू डाला हुआ है और काजू तली में चिपकता बहुत है। साथ ही मसाला भी बहुत छिटकता है। ढक देंगे और तब तक भूनेंगे जब तक मसाले से तेल सेपरेट नहीं हो जाता। तो मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। हमें मसाले को इस स्टेज तक भूनना है कि इसका टेक्सचर बिल्कुल इस तरह से दानेदार सा हो जाए। किसी भी ग्रेवी में मसाले को इस स्टेज तक भूनना ज़रूरी है, तभी ग्रेवी में फ्लेवर निखर कर आता है। अब हम इसमें मटर ऐड कर देंगे। मटर को उसके पानी के साथ ही डालेंगे क्योंकि ये पानी काफ़ी फ्लेवरफुल है। एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे जिसको मैंने ड्राई रोस्ट करके हाथों से क्रश कर लिया है। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे। अब हम इसमें पनीर यानी कि अंडे के पनीर को एक एक करके डालेंगे। साथ ही एक गिलास बॉयल पानी डालेंगे। ग्रेवी के आखिर में पानी कभी भी डालें तो बॉयल करके डालें, इससे ग्रेवी का टेक्सचर मेंटेन रहता है, ख़राब नहीं होता। एक क्यूब बटर डालेंगे। आप चाहें तो एक से दो चम्मच फ्रेश क्रीम या दूध के ऊपर जमी हुई मलाई डाल सकते हैं। ढककर पाँच से छः मिनट लो फ्लेम पर पकने देंगे। पाँच से छः मिनट के बाद ओपन करेंगे। हल्के हाथ से चला लेंगे। बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे और तीन से चार हरी मिर्च को कट करके डालेंगे। हरी मिर्च ऑप्शनल है, अगर तीखा नहीं पसंद करते तो ना डालें। हल्के हाथ से मिलाएंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे।
ढककर पाँच मिनट सेट होने देंगे, फिर सर्व करेंगे। तो इस तरह से बहुत ही ज़बरदस्त एक पनीर बनकर रेडी है। मेहमानों के लिए तो मेन डिश के तौर पर बना सकते हैं। यकीन करें ये डिश आपको, आपकी फैमिली को और जिसको भी सर्व करेंगे बहुत पसंद आएगी। मैंने इसके साथ रोटी और मटर पुलाव बनाया है। आप भी बनाकर देखिए, मुझे पूरी उम्मीद है पसंद आएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह एक नए वीडियो के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।